और इसे बीच आगे बढ़ेंगे, बड़ी खाबर है उतरत्रदेश के हापुर से, जहाँ पर कोहरे के चलते हुआ है बड़ा हाथसा, कोहरे में टकराई है, दर्चन भर से ज्यादा गाडियां, हाथसे में बुले रुचाला गंभी रूप से हुआ है घायल, तीनों थाने की मौके पर मौजूद है, राहत कारे रहा पर चलाय जा रहा है, हाथसे के बाद हाईवे पर लंबा जाम लग गया है, थाना, हाफेस्पोर्ट थाना इलाकी की नेच 9 की ये घटना बताई जा रही है, तस्वीरे आप देखिए, क्योंकि अब कोहरे के कारण कई बार इस तरीक कत के बाद सुचारू किया जा सका वहां का, दर्जन भर से ज्यादा गाडियां यहाँ पर एक तिबाद एक कोहरे के चलते टकरा गई, विजिबिल्टी बेहत काम हो जाती है कोहरे में, और ऐसे में हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि कोहरे में रफ्तार आप कब रखिए, क्योंकि कब थोड़ी सी लापरवाही इतनी बड़ी हाथसे का रूप ले लेगी अंदाजा भी नहीं है, और यह तस्वीर आप देखे करीब दर्जन भर गाडियां है, जो तकरा गई, उत्तरप्रदेश के हापुर से यह तस्वीर है, नह 9 की यह घटना बताई जा रही है, और तरप्रदेश में दर्जन भर से जादा गाडियां जहां पर टकरा गई, और हाथसे में बोलेरो चालक गंभी रूप से घायल है, और तीनो थाने की फोर्स वाके पर मौझूद है, जो की रहात बचावकार है वहाँ पर चला रही है.